किक कलम यदि सत्य लिख दे धर्म का आधार बन जाए विरोधी बन जो लिख दे न्याए तो अखबार बन जाए किसी सत्ता किसी सरकार के आगे नहीं जुकती कलम ही है समय आने पे एक हथियार बन जाए और पिता की भूमिका क्या है हमारे जीवन में सुनिएगा आप सब पिता हैं और पिता की भूमिका में है कि पिता के साथ हमने दिन कभी काले नहीं देखे ये जीवन ब्यूह के रचते हुए जाले नहीं देखे पिता जलती हुई इसी धूप में बटवरिक्ष की छाया पिता के पाओं के हमने कभी छाले नहीं देखे पिता के पाउं के हमने कभी छाले नहीं देखे के नीदेवार दी जिसने लुटाया प्यार जीवन भर तो हम क्या करते हैं तो जगड़े भी नहीं सुल्टे बिना इसमा की गाली के और कित देश को जगाने है तु एक अभियान ठना सोए हुए साथियों को मिलके जगाएंगे देश की अखंडता पे जो भिटेड़ी चाल चले ऐसे दुष्ट द्रोहियों को मारके भगाएंगे तो राश्ट्र चेतना अनूप मातु भारती का रूप भिन्नता में एक ताक नेह से सजाएंगे सभी भाई बंधु संग एक राग एक रंग बिना कोई जंग वंदे मातरम गाएंगे सभी भाई बंधु संग एक राग एक रंग बिना कोई जंगवंदे मातरम गाएंगे और कहा कि हमें बचपन से पढ़ाया गया कि देदी हमें आजादी बिना खडग बिना ढाल मैं बहुत प्रणाम करती हूँ परंतु एक प्रश्न है सुनिएगा कुछ लोगों ने कहा भी मैं अपनी बात रखती हूँ छंद के माध्यम से आप समझेंगे और आसीश देंगे सुनिएगा कि देश की स्वतंतरता है तीन बंदरों के नाम तो क्रांतिकारियों की वो कहानियों को क्या कहें खून से सने हैं इतिहास के अनंत पेज लोभियों की कहो मन मानियों को क्या कहें तो सुख देव राज गुरु शेखर भगत सिंग इंकलाब में बही रवानियों को क्या कहें हसते हसाते के हसते हसाते फंद मौत का जो चूम गए ऐसे देश भगतों की जवानियों को क्या कहें कि रास्ट्रगान भावना पे जिसे अभिमान नहीं देश में छुपे हुए वो लोग पहचानिये तो सरयाम करें वंदे मातरम का विरोध ऐसे द्रोहियों का जप योग पहचानिये तो खाएंगे यहां की और गाएंगे वहां की सदा मित्रता में शत्र का प्रयोग पहचानिये कोने कोने फैल गए कोड की बिमारी सम भला चाहते हैं तो यह रोग पहचानिये कोने कोने फैल गए कोड की बिमारी सम भला चाहते हैं तो यह रोग पहचानिये कि मानवी यता को मार मार जी रहे हैं लोग जाने किस मूँ से ऐसी बात बोल जाते हैं बड़े बुद्धि मान बाटे वैमन शिता का ग्यान स्वयम विचारों के यह राज खोल जाते हैं तो कर्म नहीं धर्म नहीं मर्म नहीं शर्म नहीं खाकर नमक बाद विश घोल जाते हैं तो पशुता की पशुताई से भिनिंदनीय सोच सुन आत्मियता के भाव डोल जाते हैं